Hello everyone, good morning guys. इस रीडिंग में चेक करेंगे आपके पर्सन का सुबह से थॉट्स क्या है, क्या सोच रही है पर्सन सुबह से लेकर अब तक आपके बारे में चेक करते हैं। ऑल साइंस रीडिंग है, ओके। क्या सोच रही है पर्सन सुबह से लेकर अब तक, क्या है इनका थॉट्स, माइंड। पता नहीं क्यों पर आपके पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिस इस पर्सन का ना कुछ दिमाग ही काम नहीं कर रहा है, ठीक है। इतना ज़्यादा आपके पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं। I think आपके पर्सन के लाइफ में कोई ऐसे पर्सन है जो कि इनको कंट्रोल करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आपके जो पर्सन है वो उनके हिसाब से चले, वो जैसा चाहते हैं, जहाँ बोलते हैं शादी करने या जैसा वो चाहते हैं कि आपके पर्सन जिए वैसे ही आपके पर्सन लाइफ सर्वाइव करे, ओके। तो ये चीज़ आपके पर्सन को ट्रिगर करेगी, ये चीज़ आपके पर्सन को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा दिलाएगी। ये पर्सन दिला रही है ऑलरेडी। आपके पर्सन मुझे फ्रस्ट्रेटेड दिखाई दे रहे हैं और थिंक करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनके एनर्जी ऐसा है कि नाक में दम कर दिया है यार इन्होंने मेरे, जैसा ये चाहते हैं चल तो रहा हूँ, चल तो रही हूँ, जैसे इन्होंने कहा वैसे तो किया, इनके ही कंट्रोल में तो हूँ और कितना कंट्रोल में रहूँ मैं। इस तरह का ना थोड़ा सा मैं इस पर्सन को फ्रस्ट्रेटेड देख पा रही हूँ, ओके। इनके एनर्जी ऐसा है कि लाइफ मेरी है पर मेरे ही कंट्रोल में नहीं है, ठीक है। मेरी ज़िंदगी है पर मैं किसी और के इशारों पर नाच रहा हूँ, नाच रही हूँ। इस तरह का थोड़ा सा माइंड सेट है, थोड़ा सा मुझे निगेटिव इस पर्सन का इन्वायरमेंट दिखाई दे रहा है। तो ये चेंजेस आते हैं। इस पर्सन की एनर्जी ऐसा है कि ये जैसा चाहे वैसा लाइफ इनको जीना है, क्यों कोई और इनको कंट्रोल कर रहा है, ये किसी और के कंट्रोल में नहीं आना चाहते। एक वक्त ऐसा था जब इस पर्सन ने आपको कंट्रोल करके रखा था, जैसे इस पर्सन ने चाहा था अब बिल्कुल इनके ही अकॉर्डिंग चले हो, जैसे इन्होंने चाहा वैसे ही रहे हो आप, जैसे इस पर्सन ने चाहा है वैसे आपने किया है, इनके ही मुताबिक, इनके ही मर्जी के मुताबिक, इनके ही खुशी खुशी के लिए आपने सब कुछ किया है, ओके। और आज इनके लाइफ में ऐसा हो रहा है कि ये पर्सन किसी और के मुताबिक जिंदगी जी रहे हैं। ये क्या है, क्या है ये? तो आपके पर्सन को चेंजेस चाहिए अपने लाइफ में, अपने लव लाइफ में। I think इनको ना situation ऐसा दिखा रहा है कि ये पर्सन आपको मिस करने लगे हैं, वो सब मोमेंट को याद करने लगे हैं जब ये पर्सन आपके साथ ऐसा करते थे। हो सकता है कि कुछ चीज़ों को लेकर आपके पर्सन थोड़ा सा टोका टाकी करते थे, ठीक है। आपके ड्रेसिंग सेंस हो या कुछ और हो, आपके फ्रेंड्स हो, जो भी हो, पर आपके पर्सन थोड़े से आपको कंट्रोल करते थे, ऐसा हो सकता है, ओके।
तो अब इनके साथ हो रहा है तो अब इस पर्सन को समझ आ रही है कि आपने कैसा फील किया होगा। आपने कुछ भी फील नहीं किया यार, आप तो इस पर्सन के लिए खुशी खुशी राज़ी हो जाते थे, ठीक है? आप इस पर्सन की खुशी के लिए खुशी खुशी राज़ी हो जाते थे, इनकी खुशी के लिए सब कुछ करते थे। काश वो दिन वापस आ जाए तो कितना अच्छा हो, काश आपका साथ वापस से मिल जाए तो कितना अच्छा हो। देर से ही सही पर अकल तो आई है ना, समझ तो आई है ना कि आप क्या क्या हो इस पर्सन के लिए, आपने क्या किया है इनकी खुशी के लिए। काश आप वापस मिल जाते, काश ये काश काश नहीं होता तो कितना अच्छा होता। ये आपके पर्सन का थॉट्स है। आपके पर्सन ना आपको कुछ ज़्यादा ही फॉर ग्रांटेड लेने लग गए थे और ये ये पर्सन राइट now feel कर रहे हैं कि मेरी ही गलतियों की वजह से ही मैंने उसको खो दिया है यार, कुछ ज़्यादा ही ग्रांटेड लेने लग गया था मैं या ले गई, लेने लग गई थी मैं। शायद मेरे इसी कर्म की वजह है, इसी कर्म की वजह से वो मुझसे दूर हो गई या वो मुझसे दूर हो गया। इसी को कहते हैं किस्मत। किस्मत से वो मुझे मिली थी या मिला था और किस्मत ने ही मुझे उसे दूर कर दिया। बस मुझे रियलाइज़ कराने के लिए सच्चे रिश्ते क्या होते हैं, ट्रू लव क्या होता है, इसका एहसास दिला दिलाने के लिए काश ही मैं पहले ही सीख गया होता या सीख गई होती, मुझे समझ आ गया होता तो दूर तो नहीं होती ना। जिसके लिए मैंने उसको दूर किया खुद से, वही लोग अब मुझ पर हावी हो रहे हैं। जबकि मैं पूरी कोशिश करता हूँ, करती हूँ उनको खुश रखने की, ये तो मुझसे खुश ही नहीं होते। और जिसके लिए मैंने कभी कुछ किया ही नहीं, बस उसको मेरा प्यार, मेरा वक्त चाहिए था। क्यों मुझे इतनी देरी से समझ आई ये बात, काश मैंने पहले समझ लिया होता। अब ये पर्सन दोबारा से ये मिस्टेक, ये गलती नहीं करना चाहते हैं। I think किसी तरह का एक्शन लेने के लिए सोच रहे हैं या कुछ करने के लिए सोच रहे हैं, या अपनी लाइफ में ये पर्सन अब कंप्लीशन चाहते हैं। ओके, और ये पर्सन मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी ओर ही बढ़ रहे हैं। अब आप कहोगे कि ये तो रीडिंग में हमेशा आता है, पर होता कुछ नहीं है। कि आपको भरोसा है तो एक दिन ज़रूर होगा। Don't worry guys. हो सकता है कि ये जो situation है आपको कुछ सिखाना चाह रहा है, ये इस पर्सन को काफ़ी अच्छे से सबक सिखा रहा है या कुछ लेसन दिया जा रहा है आपको या इनको या आप दोनों को ही, ठीक है, आप दोनों को ही तो लेसन ले से अगर आपको भरोसा है ना तो ज़रूर, अगर यही आपके ट्रू पार्टनर हैं, आपके ट्रू लवर हैं, तो यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स और कंप्लीशन, अंडरस्टैंडिंग, बिल्कुल आप दोनों के बीच अंडरस्टैंडिंग होगी, आप दोनों वापस से साथ में आओगे या आप दोनों का कंप्लीशन ज़रूर होगी, ठीक है। अगर यही आपके डिवाइन पार्टनर है, डिवाइन काउंटर पार्ट है या आपके सोलमेट हैं, अगर आपको भरोसा है तो, या ये इनके ही साथ आपकी किस्मत लिखी है तो इनके साथ आपकी कंप्लीशन ज़रूर होगी ना। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी पर्सन रियल में कुछ लेसन तो ले रहे हैं जिससे ना ये पर्सन ऐसा फील कर रहे हैं कि आप कितना इम्पोर्टेंट हो, आप क्या हो इस पर्सन के लिए, इनके लाइफ के लिए। देख सकते हो इस पर्सन की लाइफ में कितनी ज़्यादा निगेटिविटी आई है और जैसे मैंने आपके लिए कार्ड्स निकाला है काफ़ी पॉजिटिव आए हैं, ठीक है। हो सकता है कि इस पर्सन ने कभी आपको समझा नहीं और ये कहते रहे कि तुम ही उस, तुम ही मुझे नहीं समझते, तब ये पर्सन आपको समझने लगे हैं आपसे दूर होकर ही। अब वो थोड़ी ना बताएंगे कि हाँ मैंने समझ लिया, तुरंत आपको कॉल में नहीं बता देंगे, ठीक है। ये धीरे धीरे होगा और ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। आपके प्यार को, आपका जो एफर्ट्स है उसको ये पर्सन धीरे धीरे सही पर समझ रहे हैं, ठीक है। और जब ये पर्सन पूरी तरीके से अपने लाइफ का लेसन, जो इस पर्सन को लेसन दिया जा रहा है, जब ये पर्सन पूरी तरीके से आपकी वैल्यू जान जाएंगे तब ये पर्सन ज़रूर कुछ करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये पर्सन दोबारा वो गलती नहीं करना चाहेंगे, दोबारा से आपको खोना नहीं चाहेंगे। और इनको ऐसा लगता है कि अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अभी भी आपको पास रखते हैं ये, क्योंकि इस पर्सन की नज़र आप पर है, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि आप हो और आप हमेशा रहोगे। ये इस पर्सन का थॉट्स है। तो ये है आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys.